Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Myself Rajat Singh और आप सभी का engineers adda के इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। गाइज सभी लोग एक बार फटाफट आ जाएं, उसके बाद सेशन की शुरुआत करते हैं। और आज आप सभी को पता है कि हम लोग सिविल इंजीनियरिंग के क्वेश्चंस करने वाले हैं। आठ बज चुके हैं और आठ बजे से ये जो सेशन होता है जिसमें हम लोग डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके सिविल इंजीनियरिंग के JE एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इस सीरीज में हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कर रहे हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हर एग्जामिनेशन के, चाहे वो DDA JE हो, जेएसएससी हो, एसएससी JE या फिर डिफरेंट डिफरेंट जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं, उन हर एग्जामिनेशन के पीवाईक्यूज को हम लोग टच करने वाले हैं। तो एक बार सारे के सारे एस्पिरेंट से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी सभी लोग आ जाएं और एक बार कंफर्म कर दें कि वॉइस वीडियो सब कुछ क्लियर है, तो फिर आज की सीरीज आगे बढ़ाते हैं और आज की इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। फटाफट गाइज कंफर्म करें, एवरीथिंग is good, सब कुछ क्लियर है। जैसा कि आप सभी को पता है कि गाइज ये जो सीरीज़ है इसमें आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की शुरुआत होने जा रही है और आप सभी को जो पहले से इंस्ट्रक्शन मैं हमेशा देता हूं कि आप हर एक क्वेश्चन का इवेल्युएशन जरूर कीजिए। फॉर ईच करेक्ट क्वेश्चन खुद को अपने अपने आप को पॉजिटिव मार्क्स जरूर दीजिए और फॉर ईच इनकरेक्ट क्वेश्चन अपने को नेगेटिव मार्क वन बाई थ्री का रखिएगा, जिससे कि आपके नेगेटिव मार्किंग की जो टेंडेंसी है, जो आप अक्सर करके नेगेटिव मार्क्स जाने अनजाने में आपके हो जाते हैं, उसको आप रिड्यूस करें। देखो सिलेक्शन का मेन फैक्टर यही पोर्शन है, ये इस पे आपका अगर गाइस कंट्रोल रहा ना तो आप सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। Maximum most of the student केवल इस पे वर्क नहीं करते हैं, that's why उनको प्रॉब्लम होती है। तो आप सभी को बस इतना बोलूंगा कि आप लोग अटेंटिव हो जाइए, एग्जामिनेशन करीब आ रहे हैं। जो बच्चे सीरियस मोड पे पढ़ना स्टार्ट कर दिए हैं वो अपनी पढ़ाई को और थोड़ा सा बूस्ट करें। जिन्होंने अभी सोचा है कि पढ़ाई करना स्टार्ट करूंगा, उन सभी को बोलूं कि engineers adda आपको हर तरीके से सपोर्ट कर रहा है, चाहे वो बैचेस की बात करूं, बैचेस में आपकी क्लासेस की बात करूं या फिर यूट्यूब की क्लासेस की बात करूं, हर तरीके से। तो गाइज चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं और बाद में आपको बैचेस के बारे में बता दूंगा, लेकिन फिलहाल जो है अभी हम लोग क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने है और बहुत ही आसान सा लग रहा होगा। सबसे पहले जवाब दो और इसका जवाब देने के साथ साथ जितने लोग जुड़ चुके हो सेशन को एक बार लाइक जरूर करना दोस्त। सभी लोग जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं एक बार फटाफट सेशन को लाइक कीजिए, फिर ही आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज आपके पास हैं और अच्छे क्वेश्चन है, आपको बस रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लोग इवेल्युएशन साथ साथ में अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में जरूर देना। Good evening Anshika, Mahir, Pushpa, A K Patel, Amit, Praveen, everybody, जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं। अब देखो यार ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, which one of the following statement is incorrect. अब यहाँ पे जब भी इनकरेक्ट वाले क्वेश्चंस तो माइंड में एक सर्कल जरूर बनाना है आपको, एग्जामिनेशन में तो नहीं बनाओगे ऑब्वियस सी बात।
हुई है बेटा, हुई है प्रवीण, हुई है, मैंने क्लास ली थी। ठीक है, तो यहाँ पे जल्दी से फटाफट आंसर करना स्टार्ट करो। फाउंडेशन में तो वो सब्जेक्ट खत्म हुआ है, उसकी कल क्लास है आपकी सॉइल की भी, सर्वे की, सर्वे की भी क्लास है, जिसमें रिवीजन के लिए आपको बोला था कि एक दिन पूरा पढ़ लेना। D option, C option, D और सी में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं, इसमें इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं कि इनकरेक्ट पूछा है और आपने पढ़ा तो सारे ऑप्शन लग रहे होंगे सर सही है। पढ़ते हैं एक बार। Higher VB time shows the lower workability, बिल्कुल सही है। वीबी टाइम जितना ज्यादा, यानी कि स्लम्प कोन जो हम बनाते हैं उस स्लम्प कोन में वीबी टाइम ज्यादा लगने का मतलब क्या होता है कि ये जो डिस्क है वो बहुत स्लोली नीचे आ रही है, तो ही तो टाइम ज्यादा लगेगा। यहाँ पे टाइम ज्यादा लगने का मतलब बस केवल ये है कि यहाँ पे टाइम टेकिंग प्रोसेस इसलिए हो रहा है क्योंकि जो आपका पेस्ट है वो हार्ड है, थिक है, that's why यहाँ पे टाइम ज्यादा लग रहा है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। लो वर्केबिलिटी उसको बोली जाएगी जो पेस्ट थिक होगा, मोटा होगा, हार्ड होगा। दूसरा, higher slump shows the higher workability. Slump value जितनी ज्यादा होगी, कोन जितना ज्यादा नीचे जाता है उतनी ज्यादा वर्केबिलिटी होती है। स्लम्प टेस्ट में higher compacting factor shows the higher compacting factor में भी आपने देखा होगा वर्केबिलिटी बढ़ाती है तो उसकी वैल्यू भी बढ़ती है, है ना। धीरे धीरे आपने point nine two and above last वाला केस देखा होगा। तो ये तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं, इसका मतलब इसमें कोई इनकरेक्ट नहीं है, नन ऑफ the above. ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में ये चांसेस मैक्सिमम हो जाते हैं कि आप गलत करके आएंगे। ठीक, इसका आंसर होगा नन ऑफ the above. कितने लोगों ने ईमानदारी से बताना ये क्वेश्चन खुद से सही सही जवाब दिया था? मैंने एक दो का आंसर तो सही देखे, रफ्तार गलत दिया आपने, ए के पटेल सही दिया है, निशा ने सही दिया आंसर, आदित्य ने सही दिया है, और जितने भी बच्चे, अंशिका ने सही दिया है, रागिनी एब्सोल्युटली करेक्ट, दीपक आपका भी करेक्ट था, राइट, मुरारी गलत है आपका, हिमांशी सिंह एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अच्छे से समझते हुए करना है, कोई जल्दीबाजी नहीं है, चीजों को समझ लोगे गलती दोबारा नहीं होगी, और एग्जामिनेशन से पहले अपनी गलतियों को पहचान लिए तो इससे अच्छा कुछ नहीं है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है गाइज, फटाफट देखिए और आपके जवाब देना स्टार्ट करना है। जल्दी से बताइए मुझे क्या होगा। और यार आज क्यों संख्या कम दिखाई दे रही है तुम लोगों की, क्या हो गया आज सेशन, आज दम नहीं है, आज एनर्जी नहीं आ रही आप लोग को। जितने भी बच्चे हैं सबको बोल रहा हूँ, सेशन पे आप लोगों ने इनफैक्ट लाइक भी नहीं किया। मेरे जो डेली के स्टूडेंट है, कम से कम जो रोज आते हो यहाँ पे पढ़ते हो सीखते हो, कम से कम वो लोग तो लाइक कर दो सेशन को जल्दी से गाइस, ऐसे काम नहीं चलेगा। एनर्जाइज रहिए और थोड़ा सा ना पार्टिसिपेट कीजिए, क्वेश्चन के आंसर देने में पार्टिसिपेट करो। क्या लिखा हुआ है? The most commonly used admixture which prolongs the setting time and hardening time of the concrete. यहाँ पे देखो क्या पूछा है, मोस्ट Commonly used admixture which prolongs the setting time, मतलब सेटिंग टाइम को बढ़ा देता है। जल्दी से बताओ फटाफट इसको क्या बोलेंगे? सेटिंग टाइम को बढ़ाना, सेटिंग टाइम को बढ़ाना यानी कि प्रोसेस को स्लो कर देना। टाइम बढ़ेगा मतलब process slow, that is retarder. Absolutely correct, B option is absolutely correct. अगला प्रश्न। Good evening Krishna, good evening, good evening everybody. Cylindrical specimen of the diameter 150 mm and 300 mm are used to estimate of concrete. इसको किस यूज में लाया जाता है, कौन से कंक्रीट का टेस्ट होता है? Cylindrical specimen of the diameter 150 and इतना डायमीटर लिखा हुआ है, दोनों ही डायमीटर लिखा हुआ है, 150 एंड लेंथ लिखना चाहिए था, हालांकि ऐसा ही लिखा हुआ है, diameter 150 and 300 mm are used to estimate the concrete. पहला लिखा हुआ है flexure strength, compressive strength, split tensile strength, creep. अब बच्चे इसमें किसमें कंफ्यूज हो जाते हैं? सर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ में तो हमने पढ़ा था, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ में तो हमने पढ़ा था सर, बिल्कुल पढ़ा था। अगर यूएस की बात करें तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बिल्कुल करेक्ट है, अगर यूएस की बात करें तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बिल्कुल करेक्ट है। आपको डायमेंशन पता होगा कि उसकी सर 150 mm डायमीटर होता है और सर 150 mm के बाद ये 300 mm किसकी लंबाई होती है, ये वाला तो आपको पता ही है। लेकिन क्या ये इंडिया में यूज होता है? नहीं, ये तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो लोग बता रहे हैं इंडिया में यूज होता है, ये नहीं होता है। स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट जो यूज करते हैं ना, यहाँ पे जो स्टेटमेंट क्वेश्चन लिखा हुआ है इसको देख के डायमीटर ऑफ 150 एंड 300, तो 150 mm डाया का जो सिलेंडर होता है उस सिलेंडर से स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट भी किया जाता है, आपको पढ़ाया भी है। इनडायरेक्ट टेस्ट में हमने क्या करते थे, इस तरीके से सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन के ऊपर हम लोग क्या करते थे, लोड को, लाइन लोड को अप्लाई करते थे। और लाइन लोड को अप्लाई करने से होता क्या था, एक पॉइंट आता था जिसमें यहाँ से ये क्या हो जाता था, क्रैक आ जाएंगे, इसमें फ्रैक्चर, बीच में से ये क्रैक हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर जो जिन लोगों ने बोला है कि सर करेक्ट आंसर जो सी होगा, C option is absolutely correct. इसका सही आंसर सी होगा दोस्त। जितने बच्चों ने सी ऑप्शन को सही सही जवाब दिया था उनका बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं। अगला, a phenomena commonly observed in river sand for which adequate precaution needs to be taken while estimating, measuring and receiving the sand at construction site. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन। देखता हूं कितने लोग इसका सही जवाब देते हैं मुझे। सही सही ईमानदारी से इसका जवाब दो फटाफट। The phenomena commonly observed, generally ये देखने को मिलता है सैंड में, observed in sand for which adequate precaution need to taken while the estimating and measuring the receiving the sand construction site. Sand को कंस्ट्रक्शन साइट पे हम रिसीव करते हैं तो इनमें से कौन सा ऐसा फिनोमिना है जो कि हमको कॉमनली दिखाई देता है। अब ये प्रश्न तो पूछ लिया, ये प्रश्न हमने पढ़ भी लिया, इसका जवाब भी हम जानते हैं सर कि बल्किंग ऑफ सैंड को हम लोग ऑब्जर्व करेंगे क्या, लेकिन इसको आप कंट्रोल कर पाओगे कंस्ट्रक्शन साइट पे?
बताओ ध्यान से, क्या इस चीज को कंस्ट्रक्शन साइट पे कंट्रोल कर पाओगे? जब आप सैंड खरीदने जाते हो तो आपको पता है कि वहां पे कैसे मिलता है, ट्रक में लोडेड सैंड रहेगी, उस सैंड को आप लोग या तो पूरा ट्रक का कॉस्ट पे करके लाओगे या फिर आप उसको लोडिंग के बाद अनलोडिंग कराओगे। तो उस केस में आप क्या करते हो, मार्किंग कर देते हो कि उस ट्रक में कितनी सैंड फिल थी और उसका वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेते हो और बाई वॉल्यूम आप पेमेंट कर देते हो, जो भी रेट आप तय करके लाते हो। लेकिन अगर ये सैंड में मॉइस्चर है, ये सैंड गीली है, जनरली ये गीली ही देते हैं लोग और उसको ऊपर से ऊपर उठा भी देते हैं, उसकी सरफेस को थोड़ा सा फावड़े वगैरह से ऊपर उठा देते हैं ताकि वो मेजरमेंट में ज़्यादा दिखाई दे, फूली हुई रहे और गीली भी रहती है। क्या उस बल्किंग को आप कंट्रोल कर पाओगे? कंस्ट्रक्शन के लिए साइट पे डंप हो रहा है तो नहीं कर पाओगे। इसको कंट्रोल करना हमारे बस की बात नहीं है। बल्किंग तुरंत तो ऐसी चीज़ नहीं है कि बल्किंग खत्म हो जाएगी। सैंड को उतारोगे, फैलाओगे, ड्राई होगा तब तो उसका वॉल्यूम कम होगा, उतना आपको मौका नहीं। तो ये केवल पढ़ने की चीज़ें हैं, आप कंट्रोल नहीं कर पाते हो, समवॉट ना के बराबर, मतलब एक तरह से मान के चलो कि नहीं, दम नहीं कंट्रोल कर पाते हो, वॉल्यूम में कॉम्पैक्ट भी नहीं कर पाओगे ट्रक को, बस केवल आपको जानना है, ठीक है। चलिए, if one intends to obtain the best workability of the concrete, the preferred shape of the aggregate is. If one intend to obtain the best workability of concrete, the preferred shape of aggregate, aggregate का preferred shape ये पूछ रहा है कि if one intend to obtain the best workability, अगर workability अच्छी चाहिए तो, workability अच्छी चाहिए तो शेप क्या होना चाहिए? आपको पता है ना कि शेप ऐसा होना चाहिए जो आपस में स्लाइड कर सके, जो एग्रीगेट एक दूसरे पे स्लाइड कर सके। तो इसके लिए हम लोग बेटा यूज करते हैं राउंडेड एग्रीगेट। राउंडेड एग्रीगेट के बीच में फ्रिक्शन कम हो जाएगा, एक दूसरे पे स्लाइड कर पाएगा। That is why A option is absolutely correct. अगला प्रश्न आपके सामने है, फटाफट बताएंगे आप लोग। The minimum grade of reinforced concrete in sea water as per the IS 456 2000 is, जल्दी से बता दो, यहाँ पे मिनिमम ग्रेड पूछा है। The minimum grade of RCC in sea water as per IS 456, बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बार बार पूछा जाता है, जल्दी से बता दो। मिनिमम ग्रेड का तो आप लोग माहिर हो गए होंगे। अच्छा, आरसीसी में मिनिमम ग्रेड 20 mm M20 याद रखना, और पीसीसी में M15। यहाँ पे मिनिमम ग्रेड क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। लेकिन यहाँ पे सी वाटर अगर लिख दिया तो, अगर सी वाटर लिख दिया तो सी वाटर में आंसर क्या हो जाता आपका, अगर सी वाटर इसमें ऐड कर दिया, केवल आरसीसी लिखा रहता तो 20 mm, सी वाटर लिख दिया तो 30 mm। क्यों? क्योंकि ये सीवियर कंडीशन में चला जाता है। पूरी कंडीशन आपको लिखवा देता हूँ, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर सीवियर के बाद वेरी सीवियर और फिर बेटा एक्सट्रीम, एक्सट्रीम कंडीशन। अब ये बताओ अगर पीसीसी की बात करूं मैं, पीसीसी तो माइल्ड में तो ग्रेड कोई स्पेसिफाइड नहीं है, यहाँ पे एम पंद्रह और उसके बाद M twenty, M twenty, M twenty five, ठीक, एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी और M twenty five, these are the grades. RCC का बताओ बेटा, आरसीसी का mild M twenty, twenty five, thirty, thirty five और लास्ट में फोर्टी। तो ये पूरे ग्रेड आपको याद होने चाहिए। यहाँ पे बस एक चीज़ आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पे सीवियर जो कंडीशन है ना, यहीं पे आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन अधिकतर। सीवियर कंडीशन सी वाटर वाली कंडीशन सीवियर में आती है, that is M thirty, ठीक है, बिल्कुल सही। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है। The minimum grade of the reinforce concrete in sea water, ये सी वाटर का ही पूछा है, ये तो वही क्वेश्चन हो गया, ठीक है। Quick setting, quick setting is produced by the adding, quick setting cement कैसे प्रोड्यूस होता है जल्दी से बता दो। Quick setting cement is produced by adding more amount of gypsum in very fine powdered powdered form, pozzolana in very fine powder form, less amount of gypsum in very fine powder form, और aluminium sulphate is very in very fine powder form. अब देखो यहाँ पे कंफ्यूज कैसे होंगे बच्चे, जल्दी से बताओ। अच्छा कौशिकी पाल पूछ रहे सर फॉर वाटर टैंक, कितने लोग बता सकते हैं वाटर टैंक में मिनिमम ग्रेड क्या यूज होगा, कितने लोग आप में से बता सकते हैं, फटाफट बताइए। वाटर टैंक को जनरली पीसीसी में डिजाइन किया जाता है और वहां पे मिनिमम ग्रेड अगर आपसे पूछ लिया जाए तो क्या टिक लगाओगे, जल्दी से बताओ। उसके साथ साथ में इसका आंसर दो। इसमें जितने बच्चे सी बोल रहे हैं ना, सी भी करेक्ट है और डी भी करेक्ट है। देखो लेस अमाउंट ऑफ जिप्सम तो यूज करते हैं पाउडर्ड फॉर्म में, वेरी फाइन पाउडर्ड फॉर्म में, तो this is use for quick setting cement, बिल्कुल करेक्ट है। Aluminium sulphate in very fine, दोनों ही सही है, ये दोनों ही ऑप्शन सही है, सी और डी दोनों ही करेक्ट है, बिल्कुल correct. M thirty, M thirty जिसने भी बोला एम थर्टी बिल्कुल सही है आपका आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
The mixture of different ingredients of cement is burnt at, cement की बर्निंग टेम्परेचर पूछ लिया और ऐसे क्वेश्चंस तो इतनी बार रिपीट हुए हैं। सीमेंट और ब्रिक दोनों का पूछा जाता है, जल्दी से बता दो मेरे भाई। सीमेंट का पूछा जाए आप 1400 पे लगा दो, सिंगल वैल्यू दी हुई है तो रेंज दिया होगा तो आपको पता है कितनी रेंज पे लगाते हैं। रेंज कितने लोग बता सकते हैं, फटाफट बताइए। यहाँ पे रेंज कितने लोगों को पता है? Okay, absolutely correct. यहाँ पे देखिए क्या पूछा हुआ है, टेम्परेचर, बिल्कुल टेम्परेचर रेंज भी आपको पता होगी, ठीक। लगभग 1300 से 1500 कहीं लिखा रहता है, कहीं 1250 से 1450 लिखा रहता है, ठीक, बिल्कुल 1400 आपको बिल्कुल करेक्ट है। Hydration of the cement is due to, cement में hydration, hydration of cement is due to the chemical action of the water with, chemical action लिखा हुआ है, tri silic, tri calcium silicate, tri di calcium silicate. ये देखो बॉक्स कंपाउंड के एग्जांपल्स दे रहे हैं, tri tri calcium alumino aluminate and tri calcium aluminoferrite, absolutely all option are correct, बिल्कुल सही है। डीडीए का फॉर्म कब से अप्लाई करना है भाई, अप्लाई कर सकते हो यार, कब से क्या करना है, चल रहा है सब ongoing. The condition not applicable to water cement ratio law, Abraham's law की बात कर रहा है ये, वाटर सीमेंट रेशियो लॉ यानी कि अब्राहम्स लॉ। जल्दी से बता दो इसका आंसर। यहाँ पे पूछा क्या है, the condition not applicable, valid नहीं है जो कंडीशन, ये पूछ रहा है। टेम्परेचर तो जानते ही हो। Internal moisture condition on the hydration continues till complete strength in gain, ये बोल रहा है कि internal moisture condition on hydration continues till the, जब तक कंप्लीट स्ट्रेंथ गेन नहीं हो जाए तब तक हाइड्रेशन होता रहता है। बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पे क्या हो जाएगा, concrete specimen may be tested at any temperature. नहीं भाई, एनी टेम्परेचर पे नहीं टेस्ट होता है, ये किसने बोल दिया, गलत लिखा हुआ है। 27 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक, 27 डिग्री पे हमने इसको टेस्ट करते हैं, 2 डिग्री का 3 डिग्री का लगभग टॉलरेंस आता है तो उसको भी आप अलाउ कर देते हैं, लेकिन this is incorrect, B option incorrect है।
Concrete specimen are needed to be same age, बिल्कुल ये सही है। और concrete specimen are needed to be same size, बिल्कुल सही है। सेम साइज सेम एज के सेम टाइम पे टेस्टिंग करते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न जल्दी से बता दो। Transport of concrete by pumps, pumps के द्वारा कंक्रीट को ट्रांसपोर्ट किया जाता है। Done for the distance for, कितनी दूरी तक हम ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं विद हेल्प ऑफ पंप? ये एक स्टैंडर्ड वैल्यू है जो आपसे पूछी गई है, जल्दी से बता दो। एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे विद हेल्प ऑफ पंप हम ले जा रहे हैं कंक्रीट पेस्ट को, तो maximum distance, this distance is equal to, जल्दी से बता दो, this is 400 metre, बिल्कुल सही, बिल्कुल correct. Internal friction between the ingredients of the concrete is decreased by using. Internal friction concrete के ingredient के बीच में, मतलब दो concrete particle के बीच का internal friction जो है ये बोल रहा है कि decreased, decreased by using. अच्छा, कुछ कुछ बीच बीच में ना आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी बताता चलूंगा मैं। जब आप लोग कंक्रीट जब कंस्ट्रक्शन के लिए प्रिपेयर कराते हो तो कंक्रीट जो आपके साइट पे बनता है उसमें आप सभी को पता है कि जनरली कौन सा ग्रेड यूज किया जाता है। आपको पता है कि एम ट्वेंटी से कम का ग्रेड आरसीसी कंस्ट्रक्शन में नहीं यूज करोगे, चाहे कॉलम बने फुटिंग बने, one is to one point five is to three का यूज करोगे, one is to two is to four नहीं यूज करोगे, one is to one is to two भी कर सकते हो। तो आप बताओ जब कंक्रीट में बनाते समय सैंड, सीमेंट और, अ, एग्रीगेट को जब मिक्सिंग की जाती है वाटर को ऐड करके, तो कैसे पता चलता है रेशियो, कितना रेशियो है? बैग तो डालते हैं सीमेंट के, 5 बैग सीमेंट डाल दिए, लेकिन जो सैंड होता है, जो आपके पास एग्रीगेट होता है, वो तो कैसे डालते हैं? तसले से डालते हैं, आपने देखा होगा, है ना, मिक्सिंग करने के लिए। तो कैसे अंदाजा होता है? या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि मजदूर जो ऐड करते हैं उनको काउंटिंग करके उनको पता रहता है कि 70 तसले हमने सैंड अगर यूज किए हैं तो हमने 5 बैग या 6 बैग हमने सीमेंट यूज करना है, इस तरीके से। तो ये चीज़ प्रैक्टिकल नॉलेज होती है। प्रैक्टिकल नॉलेज आप सोचते रह जाओगे, साइट पे आपको प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं रहेगी तो आप रेशियो मिलाते रह जाओगे, वॉल्यूम कैलकुलेट करते रह जाओगे और वो लोग तब तक मिक्सिंग कर देंगे। तो ये चीज़ होती है कि आपके पास प्रॉपर जो, अ, वेइंग मशीन या फिर एक तरह से बोल सकते हो कि वॉल्यूम बैचिंग भी कर रहे हो तो वॉल्यूम कैलकुलेशन के लिए आपके पास कोई तरीका नहीं होता है, या फिर वहाँ पे वेइंग मशीन नहीं लगाओगे, कंस्ट्रक्शन छोटा मोटा हाउस कंस्ट्रक्शन कराना होगा तो आपको भी ये मैनुअल जो होते हैं ना वो आपको जानने चाहिए, प्रैक्टिकल चीज़ें जाननी चाहिए। ठीक, चलिए बहुत सही। यहाँ पे तो आपसे पूछ लिया गया है कि internal friction between the ingredients of the concrete is decreases decreased. पहला लिखा हुआ less water fine aggregate, rich mix more water and coarse aggregate. बिल्कुल ज्यादा पानी होगा और कोर्सर एग्रीगेट साइज बड़े बड़े होंगे तो उसमें जो वाटर होगा उसमें वाटर को सरफेस को कवर करने के लिए, गीला करने के लिए कम वाटर लगेगा। क्यों? क्योंकि बड़े बड़े पार्टिकल होंगे तो ओवरऑल सरफेस एरिया कम हो जाएगा। एक का सरफेस एरिया तो बढ़ता है, ओवरऑल सरफेस एरिया कम हो जाता है। B D option is absolutely correct, बिल्कुल ठीक। तो फ्रिक्शन क्या हो जाएगा, जो अवेलेबल वाटर है उस अवेलेबल वाटर के हिसाब से फ्रिक्शन रिड्यूस हो जाएगा, बिल्कुल सही। अगला, for the construction of the structure in sea water, sea water में कंस्ट्रक्शन करना है, the cement generally preferred to, जल्दी से बता दो। पहला ही ऑप्शन पढ़ के आपके दिमाग की बत्ती जल गई होगी, सर यहाँ तो लिखा हुआ है पोर्टलैंड पोजोलोना सीमेंट, दूसरा लिखा हुआ है क्विक सेटिंग सीमेंट, तीसरा लिखा हुआ है low heat Portland cement and third one is rapid hardening cement. Which one is correct? कौन सा ऑप्शन सत्य है जल्दी से बताओ, मुझे सही आंसर चाहिए। दीपक, विवेक, पारितोष, अंशिका, यूनिक, ए के पटेल, कृष्णा, पुष्पा, विराट, माहिर। यहाँ पे आंसर डिफर कर रहे हैं आप लोग के, ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्त। ए बी में क्यों कंफ्यूज हो रहे हो भाई? Construction of structure in sea water लिखा हुआ है, ठीक। यहाँ पे कहीं हाई एल्यूमिना सीमेंट होता ना तो आप हंड्रेड परसेंट उसको सी वाटर के लिए तो लगा ही देते। हाई एल्यूमिना सीमेंट नहीं दिया हुआ है। क्विक सेटिंग सीमेंट तो दिया हुआ है। क्विक सेटिंग सीमेंट कहाँ पे यूज होता है जल्दी से बता दो। मेंटेनेंस एंड रिपेयर वर्क में, ठीक। यहाँ पे this is what, this is a. यहाँ पे rapid hardening cement cold weather condition में, ये कोल्ड वेदर कंडीशन में यूज होता है। Cold weather condition absolutely correct. Low heat cement तो ये मास कॉन्क्रीटिंग के लिए यूज होता है बेटा, मास कॉन्क्रीटिंग के लिए यूज होता है हंड्रेड परसेंट। और एक कई बार पूछ लेता आपसे कि भाई साहब ये बता दो कि सीवर जो होती है, सीवर पाइपलाइन, उसमें जो सीमेंट यूज होता है या फाउंडेशन में होता है, फाउंडेशन में जनरली कौन सा यूज करते हैं, तो यहाँ पे आपको टिक लगाना होगा सल्फेट रेजिस्टिंग।
सल्फेट रेजिस्टिंग। ये सब कुछ कुछ आप पॉइंट्स याद कर सकते हो, और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, ठीक। ये सीवर में यूज कर सकते हो, फाउंडेशन में जहाँ पे सॉइल के साथ कांटेक्ट में हो और वहाँ पे नमी आए वहाँ पे, ठीक है, सल्फेट अटैक से बचा देगा। चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। The concrete slump recommended for beam and slab is, beam और स्लैब के लिए कंक्रीट की स्लम्प वैल्यू कितनी होती है ये पूछा है यहाँ पे। This is what, this is 25 to 75, ठीक। बीम के लिए स्पेसिफिकली अगर पूछा जाए तो 40 से 50 बीम स्लैब के लिए जनरली हम लोग प्रेफर करते हैं, 40 टू 50, ठीक, 40 टू 50 जनरली हम लोग प्रेफर करते हैं, 25 से 75 बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट। अगला हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर, अब यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से बता दो। Increases the strength of the concrete, decreases the strength of the concrete, has no effect on the strength, none of the above. अब यहाँ पे लिखा हुआ हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो स्ट्रेंथ क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, हाइड्रेशन तेज हो जाता है, नीड ऑफ वाटर या रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर तेज हो ज़्यादा हो जाती है, जिससे कि पूरी प्रॉपर स्ट्रेंथ गेन नहीं कर पाता है। स्लो हार्डनिंग होगी तो वहाँ पे स्ट्रेंथ गेन अच्छा करता है, ठीक है, B option is correct. Workability of concrete mix with low water cement ratio is determined by workability, workability of concrete mix with low water cement ratio. Water cement ratio अगर लो है, workability water cement ratio low है तो कैसे डिटरमाइन करेंगे? टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट से, slump test, compacting factor, flexure. आपने तुरंत पढ़ते के साथ ये दोनों तो काट दिए होंगे दोस्त, है ना, क्योंकि आपको पता है वर्केबिलिटी के टेस्ट ही नहीं है सर, इनको तो ऐसे ही काट दो सीधे सीधे। अब बता दो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सी ऑप्शन बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, अब सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, लो वर्केबिलिटी के लिए यूज करते हैं कॉम्पैक्टिंग फैक्टर टेस्ट सीएफटी, ठीक है। वीवी टाइम में बोल सकते हो कि वेरी लो के लिए यूज करेंगे वीबी टाइम, अगर वीबी टाइम कहीं लिखा हुआ है वीबी टाइम टेस्ट, तो ये तो वेरी लो के लिए होता है बेटा, ठीक है, वेरी लो के लिए VB time, very good. Low के लिए कॉम्पैक्टिंग फैक्टर टेस्ट, और लो से हाई की रेंज होगी तो slump test, slump test between low to high किसी के लिए भी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए, अगला अच्छा क्वेश्चन और आ गया एक। If aggregate completely passes through a sieve of size 75 mm, एक एग्रीगेट है वो 75 mm की सीव से पास हो रहा है, and are retained on the sieve of 60 mm, 60 mm की सीव पे रुक रहा है, the particular aggregate will be flaky if its minimum dimension is less than. Flaky कब बोला जाएगा उस एग्रीगेट को? मिनिमम साइज और मैक्सिमम साइज एग्रीगेट का दिया हुआ है, जल्दी से बता दो। फ्लेकी कंडीशन लगाइए, फ्लेकी कंडीशन क्या होती है? 0.6 इंटू मीन डायमेंशन या मीन साइज। ठीक, अब यहाँ पे दो साइज हैं, मिनिमम और मैक्सिमम, 60 प्लस 75 डिवाइडेड बाई 2, एवरेज हो जाएगा मीन साइज। अब ये मीन साइज का मल्टीप्लाई कर दिया, मिनिमम और मैक्सिमम बाई 2 कर दिया मीन साइज। यहाँ से कितना आएगा एक बार कैलकुलेट करके बताना। यहाँ से 60 और 70, 65 और ये 75 है, ठीक है, 135/2, ये पॉइंट में आ रहा होगा, है ना, पॉइंट में आएगा 40 के आसपास, थोड़ा लमसम 60% उसका लेंगे, 40.5, 40.5 आ रहा है क्या? C option, is it C? C option is correct, absolutely correct, C option correct है, सी ऑप्शन इज करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। While compacting the concrete by a mechanical vibrator the slump should not exceed, slump कितने ज्यादा नहीं होना चाहिए, slump should not exceed. While compacting the concrete by a mechanical vibrator the slump should not exceed, slump कितने ज्यादा नहीं होना चाहिए, मैकेनिकल वाइब्रेटर यूज कर रहे हैं तो। सेंटीमीटर में दिया हुआ है, अच्छे से देख लेना। नॉर्मल वाइब्रेटर मैकेनिकल वाइब्रेटर दोनों पूछता है, दोनों का लिखवा देता हूं मैं, याद कर लेना इसको। अगर नॉर्मल वाइब्रेटर लिखा रहा है तो बेटा यहाँ पे 100 एम एम यानी कि 10 सेंटीमीटर, और मैकेनिकल वाइब्रेटर लिखा है 50 एम एम यानी कि 5 सेंटीमीटर। ये बी ऑप्शन है, जो भी उसको समझ लो, बिल्कुल करेक्ट है, जितने लोगों को याद है बहुत अच्छी। Power driven type of vibrator रहेगा, तो ये लेस देन 25, लेस देन 25 एम एम, ठीक। और हैंड ड्रिवन रहेगा तो 25 से 50 एम एम, ठीक है। ये सारी की सारी वैल्यूज याद रहनी चाहिए। ये दो वैल्यू तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जा सकती है, याद रखिएगा इसको, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, फटाफट जवाब दीजिए। वाइल कॉम्पैक्टिंग, अच्छा ये सेम क्वेश्चन है ना। Non uniform compaction may caused the concrete. Non uniform, uniformity नहीं है कॉम्पैक्शन में, उसकी वजह से कंक्रीट के अंदर क्या चीजें हो सकती है, जल्दी से बताओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। क्या वो पोरस हो सकता है? बिल्कुल, उसके अंदर पोर्स छूट जाएंगे। नॉन होमोजीनियस, नॉन होमोजिनिटी, बिल्कुल उसके अंदर यूनिफॉर्मिटी नहीं देखने को मिलेगी, या फिर इसकी स्ट्रेंथ बोल सकते हैं रिड्यूस हो जाएगी। डिफरेंट डिफरेंट स्पेसेस पे उसकी डेंसिटी भी बदलेगी, उसकी प्रॉपर्टीज बदलेंगी। ऑल ऑप्शन आर करेक्ट, बिल्कुल सही है यहाँ पे डी ऑप्शन, ठीक है। The compaction of the concrete improves, compact करते हैं तो क्या इंप्रूव होता है कंक्रीट के अंदर? डेंसिटी इंप्रूव होती है, स्ट्रेंथ इंप्रूव होता है, बिल्कुल ड्यूरेबल ज़्यादा हो जाता है। यहाँ भी ऑल ऑप्शन आर करेक्ट. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, दो तीन क्वेश्चन बड़े साधारण आपको दिख रहे हैं। The types of aggregate not suitable for high strength concrete and for the pavement subjected to tensile या टेंशन, इनमें से कौन सा एग्रीगेट जो है not suitable for high strength concrete, बहुत ज़्यादा मजबूती चाहिए, and for pavement subjected to tension. अब यहाँ पे देखिए, क्या पढ़िए एक बार, क्या राउंडेड एग्रीगेट जो होंगे, क्या इसमें पैकिंग बहुत अच्छी होती है? तो आप कहोगे नो सर, राउंडेड एग्रीगेट जो होंगे वो आपस में पैक नहीं हो पाते, जुड़ते नहीं हैं, तो इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि राउंडेड एग्रीगेट में टेंसाइल स्ट्रेंथ तो अच्छी नहीं आती है, ठीक, पैकिंग अच्छी नहीं हो पाएगी। आगे क्या लिखा हुआ है? Irregular, angular, flaky, none of the above. तो नॉट सुटेबल पूछा है, types of aggregate not suitable for high strength and लिखा हुआ और pavement subjected to tension. Tension जहां भी आएगा वहां पे राउंडेड एग्रीगेट कभी यूज नहीं होगा। नॉट सुटेबल पूछा है मैंने, A option is absolutely correct. अगला, the flaky aggregate is said to be elongated if its length is. Flaky aggregate को हम एलोंगेटेड कब बोलते हैं? अभी जल्दी से बता दो, फटाफट फटाफट बता दीजिए। Flaky aggregate is said to be elongated if its length is. सबके लिए है ये क्वेश्चन, सबको आंसर देना है, इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं इस पे।
फटाफट बताओ, दोनों की कंडीशन में लिख देता हूँ। फ्लेकी एग्रीगेट लिख रहा है यानी कि आपको पता ही है कि इलोंगेटेड फ्लेकी दोनों के कंडीशन आप जानते हो। फटाफट लिख दे रहा हूँ यहाँ पे point six into mean, mean dimension और दूसरा होता है one point eight into mean dimension. ये दोनों चीज़ें आपको पता है, ठीक। बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट। ये इसका dimension should be less than this और इसका एलोंगेटेड में the least dimension इस पर्टिकुलर डायमेंशन से छोटा होना चाहिए मैक्सिमम डायमेंशन, या फिर इससे ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे दोनों कंडीशन तो ये आपको पता है, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है flaky aggregate is said to be elongated. सबको आंसर देना है और मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे उल जलूल दो तीन टाइप के आंसर आ रहे हैं, तीन आंसर आ गए और तीन आंसर आ गए, इसका मतलब मैंने आपको ये दे दिया question, homework question. Comment section में विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन आपको इसका आंसर देना है। जब भी ऐसा होता है आपको पता ही है मैं क्या करता हूँ, क्यों करता हूँ, क्योंकि आपको इस पर थोड़ा सा रिसर्च करने की नीड है। जो लोग सही बता रहे हैं उनके भी आंसर देख चुका हूँ मैं और कुछ लोगों ने एक्सप्लेन भी कर दिया है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन सबको फाइंड करना है सही आंसर और कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करना है बाद में, आज की वीडियो एंड होने के बाद। तब तक बढ़ते हैं आगे, अगले प्रश्न पर चलते हैं। Addition of the pozzolana to ordinary Portland cement causes, जल्दी से बता दो फटाफट। Addition of pozzolana to OPC causes, pozzolana को ऐड कर देंगे तो क्या होगा, जल्दी से बता दो। यहाँ पे पहला लिखा हुआ है decrease in early strength, early strength decrease, overall strength नहीं अर्ली स्ट्रेंथ बोल रहा है, बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। Reduction in the chemical action with sulphate, pozzolanic material reduce कर देता है सल्फेट अटैक के चांसेस को, ठीक है। इंक्रीज इन श्रिंकेज बढ़ता है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। Reduce in bleeding, bleeding reduce हो जाता है, सारे ऑप्शन करेक्ट हैं बेटा यहाँ पे। ई ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा यहाँ पे। Addition of pozzolana, all option are correct. यहाँ पे डी, डी नहीं ई है, ये ई ऑप्शन करेक्ट है, इसमें एक ऑप्शन ज्यादा है, सरकारी ऑप्शन है, बिल्कुल करेक्ट है। ए के पटेल सरकारी ऑप्शन बोलते हैं इसको, ऑल ऑप्शन वाले को। अगला, the aggregate impact value, the aggregate impact value for the aggregate used in, aggregate जो बिल्डिंग के लिए यूज होता है उसमें एग्रीगेट इंपैक्ट वैल्यू के बारे में क्वेश्चन आ गया, ये जल्दी से बता दो।
यहाँ पे क्या लिखा हुआ है AIV के बारे में फटाफट बता दो। बिल्डिंग कंक्रीट के लिए less than 45, road pavement concrete less than 30, runway concrete is less than 30। यहाँ पे जल्दी से जल्दी सब, सब लोग वैल्यू बता दो फटाफट। WBM course जो होता है, WBM slab सब बेस कोर्स जो होता है, इसके लिए कितना या-, याद किया होगा, इस, इसके लिए 50 याद किया होगा आपने। मैक्सिमम एग्रीगेट इंपैक्ट वैल्यू, ये मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। सीमेंट कंक्रीट बिल्कुल सही 45। कितने लोगों को ये सारी वैल्यू याद है? बिटुमिनस कंक्रीट या, अ, बिटुमिनस बेस कोर्स आपको लिखा हुआ मिल जाए तो इसके लिए 35। सरफेस कोर्स अगर मिल जाए, WBM surface course अगर लिखा हुआ मिल जाए बेटा, तो इसके लिए आप लोग वैल्यू कितनी याद करते हो? 30, 100%। सर मैं स्पेशल बैक से पास हुआ हूँ, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है सुरेश, 100% आप एग्जामिनेशन को दे सकते हो, सेलेक्ट हो सकते हो और कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी एसएससी जेई में, अगर आप ये पूछना चाह रहे हो तो, ठीक है। अभी फिलहाल आप पास हो चुके हो ना, ये बस जानते हो। यहाँ पे ऑल ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बेटा। सरफेस कोर्स के लिए आपको पता है 30, बिल्कुल all option are correct. Runway concrete, surface course बिल्कुल करेक्ट है 30। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The aggregate impact same question है, ये तो ये तो वही है, सेम है। अगला, the workability of concrete may be improved by adding. Workability कैसे इंप्रूव कर, कर सकते हैं हम लोग कंक्रीट की, क्या ऐड करके? पूछा है एयर एंट्रेनमेंट एजेंट, बिल्कुल सही है भाई, वर्केबल ज़्यादा हो जाता है एयर एंट्रेनर या एयर को इम्पार्ट करते थे फ्रिक्शन लेस हो जाता है उस पार्टिकल्स के बीच में, वर्केबिलिटी इंप्रूव हो जाती है। बहुत ही सीधा सा फंडा है कि दो पार्टिकल के बीच में फ्रिक्शन को कम करो, वर्केबिलिटी बढ़ाओ। फ्रिक्शन को कम करने के लिए या तो पानी इंट्रोड्यूस कर दो, वाटर, या फिर एग्रीगेट को राउंडेड कर दो, या फिर एयर इंट्रोड्यूस कर दो। तीन ऑप्शन आपके पास हैं अवेलेबल। तो यहाँ पे आपके पास तो ये करेक्ट है। क्या फोमिंग एजेंट वर्केबिलिटी को रिड्यूस करेंगे? एब्सोल्युटली करेंगे। फोमिंग एजेंट ऑब्वियसली बात है कि फ्रिक्शन को रिड्यूस करेंगे। ऑयली एजेंट भी, Aluminium compound again यहाँ पे ऑल ऑप्शन आर करेक्ट, सरकारी ऑप्शन यहाँ पे भी जिंदाबाद है, जिंदाबाद था, जिंदाबाद रहेगा, है ना। चलिए अगला प्रश्न, pick up the wrong specification of the wicket apparatus from the following. Wicket apparatus के बारे में पूछा है कि which one is the wrong option, उसके डायमेंशंस दे रखे हैं। बेसिकली जिन लोगों ने टेस्ट प्रोसीजर पढ़ा होगा उनको डायमेंशन अगर याद होगा तो इसका आंसर सही सही दे पाएंगे। और साथ साथ में जो बच्चे सही सही आंसर दे रहे हैं अभी तक, एक बार यार सेशन को लाइक नहीं किया आपने तो सेशन को लाइक जरूर कर दो मेरे दोस्त, ठीक है। Diameter of the wicket mould is 80 mm, height of the wicket mould 40 mm, बिल्कुल करेक्ट है। Dia and height absolutely correct यहाँ पे दिया हुआ है। जल्दी से बताइए, dia of the wicket plunger 10 mm का होता है और length of the wicket plunger is 50 mm। Confusion बहुत सारे लोग इसमें हो जाते हैं कि height of the wicket mould बिल्कुल करेक्ट है बेटा, यहाँ पे सारे ही ऑप्शन करेक्ट हैं। यहाँ पे जो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं ना, नहीं ऐसा कंफ्यूज होना नहीं है। यहाँ पे रॉन्ग पूछा है, रॉन्ग तो कोई है ही नहीं इसमें, तो नन ऑफ the above, कोई रॉन्ग नहीं है, सारे ही डायमेंशंस करेक्ट हैं, एब्सोल्युटली करेक्ट हैं। जो इस 10 mm में कंफ्यूज हो रहे हैं ना, dia of wicket plunger absolutely correct, dia is, अगर आपसे कुछ एडिशनल और पूछे, वेट ऑफ प्लंजर पूछ ले अगर, तो मैं आपको कुछ एडिशनल नॉलेज और भी दे देता हूँ। वेट ऑफ प्लंजर आप लिख लीजिए 300 ग्राम, 300 ग्राम का होता है, ठीक है। ये आप एडिशनली आप नोट कर सकते हैं। डेप्थ तो पेनिट्रेशन के आपको पता है, टॉप से डेप्थ कितनी होती है, टॉप से अगर डेप्थ पूछा जाए पेनिट्रेशन की तो 33 से 35 एम एम लगभग लगभग, ठीक। बेसिकली देखो डायमेंशंस और वेट ये याद होने चाहिए। आपका ऑप्शन यहाँ पे ई ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला, ये तो वही सेम क्वेश्चन हो गया। चलिए, the centre needle of the attachment of the wicket plunger projects the circular cutting edge by. अच्छा क्वेश्चन है ये, उसी में बहुत बारीकी से फ्रेम किया गया क्वेश्चन है, विकेट टेस्ट का ही है। यहाँ पे बताओ, यहाँ पे बोला है कि the central needle of the attachment, जो अटैचमेंट होता है ना उसकी सेंट्रल नीडल इस तरीके का अटैचमेंट होता है इसमें बेटा। ये मैं बड़ा सा बना रहा हूँ, टॉर्च की तरह होता है ये अटैचमेंट, दिखाई देता है ऐसे, टॉर्च देखा है ना आपने, और यहाँ पे ये नीडल लगी रहती है, इसमें ये पूछा है ना कि the central needle, the central needle of the attachment of the wicket projects, कितना निकली होती है यहाँ से निडल, ये जो निडल जो यहाँ पे निकली हुई है ना, ये निडल कितना निकली होती है नीचे, इसका प्रोजेक्शन, ये वाली डेप्थ पूछ रहा है, दिस प्रोजेक्शन। तो दिस प्रोजेक्शन इज व्हाट, कितनी होती है जल्दी से बता दो। ये पॉइंट फाइव एम एम होता है बेटा, this is point five M M, point five M M, ठीक है। तो जिन बच्चों ने, जिन दोस्तों ने बी ऑप्शन दिया है, B option is absolutely correct, it is point five M M. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन मैं बोलूंगा इसको। ऐसे छोटे-छोटे डिटेल क्वेश्चन अगर आप पढ़ेंगे तो आपको सीखने को मिलेंगी कुछ चीज़ें और कुछ ऐड ऑन करोगे अपनी नॉलेज में, अदरवाइज कोई मतलब नहीं है सेशंस वगैरह लेने का। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ मेरे सेशंस को अगर जो आप देख रहे हो डेली बेसिस पे, आपको हर दिन कुछ ना कुछ मिलेगा, सीखोगे, इम्प्रूव होगे और आप धीरे-धीरे अगर अपने आप को इम्प्रूव करते हो तो सपोज करो कि इन सब क्वेश्चंस में से कोई क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में दिखता है तो आप दूसरों से आगे हंड्रेड परसेंट निकलोगे, ठीक है। ठीक है, धर्म सिंह मीना जी हिंदी में भी करवा दूंगा, आपकी भी राय को सुन लिया मैंने। अगला प्रश्न देख लो, Le Chatelier test is done for the cement to ascertain. Le Chatelier test को हम क्यों करते हैं सीमेंट के लिए, यही पूछा है, क्या आइडेंटिफाई करना चाहते हो, क्या पर्पस होता है। तो it is for soundness, soundness के लिए किया जाता है, absolutely correct. This test is use for soundness, बिल्कुल करेक्ट, कुछ सोचना ही नहीं है इसमें, सीधा सीधा। अगर इसी में आपसे पूछ लिया जाता है इस तरीके से एयर परमेबिलिटी टेस्ट, कुछ रिकॉल करा देता हूं आपको। एयर परमेबिलिटी टेस्ट किसके लिए करते हो, तो आप तुरंत बोलते हो फाइननेस के लिए सर करते हैं, बिल्कुल करेक्ट है कि नहीं, जल्दी से बताओ। विकेट अपरेटस के तो बहुत सारे हैं, ली चैटलियर आपने देख ही लिया। एक और पूछ लिया जाएगा आपसे, briquette test. Briquette test, briquette जो बनाते हैं हम लोग वो किसके लिए करते हैं ब्रिकेट? ब्रिकेट टेस्ट आप में से मुझे लगता है फिफ्टी परसेंट लोग बता देंगे सही आंसर इसका, फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट बता देंगे। स्टैंडर्ड ब्रिकेट टेस्ट किसके लिए किया जाता है? स्टैंडर्ड ब्रिकेट टेस्ट बेटा टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए किया जाता है, टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए किया जाता है, बिल्कुल करेक्ट।
कंप्रेशन तो you know UTM machine पे ही करते हैं, और बाकी final setting, initial setting time, wicket, wicket apparatus पे initial and final setting time वो आपको पता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, ये हो गया आपका। अगला प्रश्न आपके सामने है match the column. Column match कराने में तो बहुत माहिर हो गए आप लोग, क्योंकि यहाँ पे तो गलती होती ही नहीं है आप लोगों से। लेकिन एक बार फिर से यहाँ पे तो बॉक्स कंपाउंड के नाम ही पूछ लिए गए, सिंपल सा क्वेश्चन है। सी थ्री एस पहला लिखा हुआ है, सी थ्री एस, जल्दी से बताओ क्या सी थ्री एस को मैं एलाइट बोल सकता हूँ, सी टू एस को बिलाइट, सी थ्री ए को सिलाइट और इसको फिलाइट। क्या ये सी ऑप्शन, कितने लोगों ने सी ऑप्शन को सही सही मार्क कर दिया है, जल्दी से बताओ। C option is absolutely correct. कितने लोग समझ गए थे क्वेश्चन को देखते के साथ कि सी होगा, क्योंकि आपको स्टार्टिंग में ही दिख गया था कि सर यहाँ पे ए का फोर होगा, बी का थ्री होगा, ये तो हमें शुरुआत में ही दिख गया था फोर थ्री, लेकिन दो ऑप्शन यहाँ पे मैच कर रहे थे, फिर हमें कंफ्यूजन हुआ सी थ्री ए में तो C three A that is silite and C four A F आपको पता है कि डिलाइट नहीं होता, इसमें फिलाइट होता है, बॉक्स कंपाउंड के नेम्स हैं। अनमोल कह रहे हैं सब तो आप ही बता दे रहे हैं। भाई अनमोल मैं ही बताऊंगा ना, और कौन बताएगा, तुम लोग को समय तो मिलता है ना क्वेश्चन पढ़ने का, तो मैं तुम लोग पे ही छोड़ दूं कि तुम ही लोग बताओ गलत सही कुछ भी, मैं बताऊं ही ना आंसर। ये चाहते हो इस तरीके से कराऊं क्वेश्चन, कोई फायदा नहीं होगा बेटा। ठीक है, तो इसका बिल्कुल सी ऑप्शन। अच्छा ये दूसरा क्वेश्चन है, इसी को मैं सी बता रहा था, ये दूसरा क्वेश्चन है। ये देखो थोड़ा सा, ये अभी टेस्ट के अपरेटस की बात हो रही थी, आ ही गया क्वेश्चन, आसान, ये भी आसान है। फाइननेस टेस्ट, फाइननेस टेस्ट पहला है फाइननेस, विकेट लिखा हुआ है, ली चैटेलियर लिखा हुआ है भाई साहब, कंप्रेसिंग, कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन, ये सब तो आप सीधे सीधे मिला सकते हो। सीटीएम मशीन से कंप्रेशन, साउंडनेस से ली चैटेलियर टेस्ट किया जाएगा सर। सेटिंग टाइम लिखा हुआ है तो विकेट इनिशियल या फाइनल सेटिंग टाइम कुछ भी हो, और फाइननेस के लिए हम लोग करते हैं सीव, सीव एनालिसिस, बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे क्या हो जाएगा answer, four one two three, order is simple. क्या हो जाएगा four one two three, which one is correct, A option is correct. बड़ा ही सिंपल था सर, ये प्रश्न तो बहुत सिंपल था। ठीक है, वेरी गुड यार। तो गाइज यार हमने तीस क्वेश्चन कर लिए, एक शुभ के लिए बोलते हैं ना कि आज सौ नहीं एक सौ एक रुपए, तो वैसे इकतीसवां क्वेश्चन, और उम्मीद करता हूं कि आपके लिए शुभ हो ये।
जल्दी। कंसिडर the following statement, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है यही पूछा है। दो ही स्टेटमेंट दिए हुए हैं बेटा। पहला फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़ लो, rich mix are less prone to bleeding than less one. अब रिच मिक्स बोल रहा है कि less prone to bleeding than less one, मतलब जिसमें मिक्स में रिचर मिक्स बोलते हैं जिसको, वो लेस प्रोन है, उसमें ब्लीडिंग कम होती है, ये कहना चाह रहे हैं भाई साहब। और दूसरा कह रहा है bleeding can be reduced by the increasing the fineness of the cement, which of the above is are correct. इनमें दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछ रहा है। हाँ, लाइक भी 51 हो गए, शुभ सारी चीजें शुभ हो रही है ना, लेकिन लाइव 101 होता तब तो शुभ होता, लाइव व्यूअर्स भी उस लेवल पे पहुंचाओ तब तो मानेंगे शुभ। हाँ, लाइक बिल्कुल शुभ है। ये क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क क्वेश्चन रहेगा, अच्छे से पढ़ना। Rich mix are less prone to bleeding than less one. ये पहले वाले स्टेटमेंट आपको कंफ्यूज जरूर करेगा, मैं आपको सभी को बोलता हूँ कि ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, इसका आंसर भी आपको कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करना है, तभी शुभ होगा वरना अशुभ हो जाएगा। ठीक है, चलिए कोई नहीं, 57 हो गए, 58 लाइक हो गए। Thank you so much यार, बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने सेशन को लाइक किया। आप लोगों को सेशन कैसा लगा एक बार ज़रूर बताइएगा दोस्त। और जितने भी बच्चे हैं डेली बेसिस पे पढ़ रहे हैं उन सभी को कुछ ना कुछ सीखने को मिले, यही मेरी यहाँ पे, अ, एफर्ट मेरे इसी डायरेक्शन में होते हैं कि आप लोग डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ ऐड ऑन करो अपने नॉलेज में। अदरवाइज सीखोगे नहीं तो इम्प्रूवमेंट नहीं होगी, इम्प्रूवमेंट नहीं होगी तो कुछ गेन नहीं करोगे। गेन करना है ज़रूरी, डे बाय डे हर एक छोटे-छोटे पॉइंट से गेन करेंगे तभी आप पूरे एग्जामिनेशन को समझ पाएंगे और क्रैक करने में आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। ठीक है, चलिए thank you so much, bye bye, take care. मिलता हूँ आपसे फिर नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और जो भी मेरे दोस्त प्यारे बच्चे जितने भी हैं जिनको पर्टिकुलर DDA JE examination के लिए अच्छे से कवर करने हैं सारे के सारे सब्जेक्ट, आपके लिए ये पर्टिकुलर DDA JE का सिलेक्शन बैच अवेलेबल है अड्डा 247 के एप्लीकेशन पे। ऐप डाउनलोड कर लो अपने फ़ोन में, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पे चैट कर रहे हो वहाँ भी एक लिंक दिख रही होगी, वहाँ से भी ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको अपने ईमेल एड्रेस से लॉगिन करना है एप्लीकेशन में, और AE and JE exams में आपको ये डीडीए का एक सेगमेंट दिखाई देगा। डीडीए पे क्लिक करेंगे जैसे ही तो ये आपको DDA JE का बैच दिखाई देगा। इस पर्टिकुलर बैच को लोवेस्ट प्राइस में अगर ज्वाइन करना है तो एक डिस्काउंट कूपन कोड है वाई टू नाइन थ्री, इसको यूज़ करेंगे तो इसकी प्राइस जो है रिड्यूस हो जाएगी, लगभग तेईस सौ चौबीस सौ के बीच में ही ये बैच आपको मिल जाएगा, जिसमें सिविल इंजीनियरिंग पूरी टेक्निकल सब्जेक्ट और इसका नॉन टेक्निकल पूरा कवर होगा इसमें, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास एस एस सी जेई का फाउंडेशन बैच है जो कि स्टार्ट हो रहा है नौ जून से। बहुत ही बेहतरीन बैच, फाउंडेशन बैच आप सभी को पता है कितना अच्छा होता है। नाइट की पढ़ाई मेरी क्लास से, thank you so much A K Patel, Nisha, thank you so much. जितने भी बच्चे यहाँ पे जुड़े हुए हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं इसी तरीके से यार, इसी तरीके से पढ़ेंगे, सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे, है ना। इसी सोच के साथ आप लोग भी पढ़िए। और किसी को कोई भी नीड हो किसी भी बैच की, इनफैक्ट महापैक में तो आपको टेस्ट सीरीज सारे बैचेस पीछे ये जितने भी बैचेस हैं सब इंक्लूडेड रहते हैं। कोई सा भी बैच लेना हो, मैं कह रहा हूँ एक डिस्काउंट कूपन कोड आपको बता दे रहा हूँ, जो नहीं जानते होंगे ये कूपन कोड है, इसको यूज़ करके ही ज्वाइन करना है, जिससे कि आपको लोएस्ट प्राइस में सारे बैचेस मिल जाएंगे। Thank you, thank you so much, bye bye, take care. मिलता हूँ आपसे अगले सेशन में कल, ठीक है। आज के लिए शुभ रात्रि, good night, take care, thank you so much.